एक मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करके जेल भेज देना ये बहुत अच्छी बात नहीं है।
केजरीवाल को आखिर अरेस्ट क्यों किया गया? अगर आप सही थे, नो सम्मन आपके पास आया था, तो आप पहले सम्मन पे जाते और जवाब दे के आते।
भ्रष्टाचारी आदमी को अपन ई डी दिखाते हैं भी आजा, उसके बाद उसको पार्टी ज्वाइन करवा ली जाती है, फिर वो साफ सुथरा हो जाता है।
सबूत क्या है? कुछ बरामद हुआ है? सत्तर हजार रुपया मिला, वो भी ई डी लौटा गया उनको घर पे।
सब आम जनता से ले रहे हैं, गरीबों को दे रहे हैं बस।
कितना बांटोगे? हमारे टैक्स है, सबको बांट रहे हैं।
कोई फर्क नहीं पड़ता, गरीबी नहीं है, वो नहीं है, तो केजरीवाल तो गरीबों के मसीहा है।
पैथी मिले चुनाव में, लेकिन वो होने वाला है नहीं। चार जून को परिणाम आएगा, ये चार जून क्या दो हज़ार छब्बीस तक इनकी जमानत नहीं होगी बस।
नमस्कार, स्वागत है आपका khabron Ka ADDA में। मैं आपके साथ अंजू गुप्ता और इस वक्त मैं मौजूद हूँ Delhi के पालिका बाजार में। रामलीला मैदान में भ्रष्टाचार की आवाज़ को उठाने वाला व्यक्ति आज भ्रष्टाचार के मामले में खुद गिरफ्तार हो गया। जी हां, Delhi के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal गिरफ्तार हो चुके हैं। इस पर यहां की जनता की क्या राय है, जनता क्या सोचती है, आइए जनता से बात करते हैं कि आखिर गिरफ्तार होना कितना सही है और कितना गलत है। सबसे पहले अपना नाम बताइए।
मेरा नाम अजीम है।
मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में Arvind kejriwal को गिरफ्तार कर लिया गया है। लगातार इतने समन भेजे गए उनको और उन्होंने उन्हें उन्होंने उसका जवाब नहीं दिया। गिरफ्तार हो चुके हैं, आप क्या सोचते हैं इस पर?
तो बरामद कहाँ कुछ हुआ है?
सही है या गलत? हम्म बरामद कुछ नहीं हुआ है, लेकिन लगातार समन भेजा गया है।
बरामद क्या हुआ है? फिर क्या
आप क्या समझते हैं गिरफ्तार, जिस तरह से arvind kejriwal कह रहे हैं कि ये मोदी की देन की वजह से हुआ है, उनको काम नहीं करने दिया जा रहा है।
वो तो तो क्या हो गया? एक एक Arvind kejriwal के गिरफ्तार करके क्या ये पूरा Delhi में दो करोड़ जनता है, ये दो करोड़ केजरीवाल है, कितने के करोगे?
अच्छा, हम्म हम्म
कितने के करोगे? कोई फर्क नहीं पड़ना है।
अच्छा,
ऐसे ऐसे बहुत केजरीवाल है, पूरी Delhi में दो करोड़ की आबादी है, सारे केजरीवाल है।
तो क्या पूरे दो करोड़ केजरीवाल ही Delhi की सत्ता चलाएंगे?
आप पहले आप पहले सबूत दिखाइए, उसके सबूत क्या है?
हम्म हम्म
कुछ बरामद हुआ है?
हाँ,
सत्तर हजार रुपया मिला, वो भी ई डी लौटा गया उनको घर पे, घर के व्यक्ति के।
हम्म
फिर क्या मिला है? कैसे गिरफ्तार कर लिया?
हम्म
ये सिर्फ टारगेट बनाया जा रहा है और कुछ नहीं है।
क्या लगता है जिस तरह से अभी चुनाव भी नज़दीक आ, आ, आने वाले डे, डे तारीख भी आ चुकी है, तो क्या इससे Arvind kejriwal को फायदा होगा?
इसीलिए तो जल्दी थी मोदी मोदी जी को कि ताकि इनको जल्दी गिरफ्तार करो, ताकि इनकी सरकार के ऊपर जो है उंगली उठाया जाए और लोगों के गुमराह कर दे।
हम्म
इसलिए कि भाई ये घोटालेबाज है। अरे घोटालेबाज है तो जो जब्त की हो संपत्ति कहाँ है, ये तो दिखाओ कहाँ है।
हम्म
अच्छा, घोटाले घोटालेबाज जो केजरीवाल किए हैं उसकी सबसे पहले शिकायत किसने की थी?
हम्म
कांग्रेस ने की थी।
अच्छा,
कांग्रेस ढिढोरा पीट, याद है, कांग्रेस ही ने किया था।
हाँ हाँ, कांग्रेस के साथ गठबंधन कर रहे हैं।
आज उसी कांग्रेस का चुनाव लड़ रहे हैं। सबसे पहले मुद्दा कांग्रेस ने उठाया था।
अरे भाई साहब तो सामान तो दिखाओ, बरामद करो तो कुछ है और कुछ नहीं मिला है।
सामान बिना सबूत बिना सबूत के ई डी गिरफ्तार किया अरे आप केजरीवाल केज, के, केज,
अरे आप तानाशाही कितना दिन चलेगा? कुछ नहीं चलेगा, रुक जाओ अभी, कुछ सब्र करो। दो हजार चौबीस ये तानाशाही है, ये ये तानाशाही है ये, और
कजरू दिन की तरह आप मतलब ये मत करिए। बिल्कुल नहीं नहीं बिल्कुल सही क्या।
तानाशाही किसकी है?
किनकी है? जिनकी सरकार है और जिसको मर्जी आके ई डी के पीछे लगा देता है।
कांग्रेस के विरोध में भ्रष्टाचार का आरोप लगाती थी aam admi party, उसी रामलीला मैदान में लगातार।
अरे वो हर
अगर arvind kejriwal की बात करें तो वो उठे ही उसी भ्रष्टाचार का विरोध कर, करते हुए।
तो मैं कह रहा हूँ अगर भ्रष्टाचारी है तो इसका सबूत तो दिखाओ। मैं मना कहाँ कर रहा हूँ क्या?
तो कल हाईकोर्ट ने क्यों मना कर दिया? हाईकोर्ट ने हाईकोर्ट सबूत देखा है तभी तो बोला है कि इसको अरेस्ट करो।
अरे भाई साहब वो तो पूछताछ के लिए बोला ना, हाईकोर्ट की पूछताछ कर सकते हैं।
कोई बात नहीं भाई, भाई
ये थोड़ी कहा है कि ये मैंने पचहत्तर लाख करोड़ रुपया रख दिया हूँ सामने केजरीवाल के घर से मिला है, ऐसा थोड़ी हुआ है।
चोर आज चोर आज तक बोला है कि मैंने चोरी किया है? चोर बोला है आज तक? जब चार चार दंड पड़ते हैं तब तो बताता है कि मैंने चोरी किया है।
वो तो वो
अब उनके अब बता रहा है बता रहा है तो तो देखिए ना रात से क्या हालत हुई है, बिस्कुट भी नसीब नहीं हो रहा है साले को।
तो आप बता देगा ना, आप बता देगा ना। अरे भाई साहब,
लगातार इतने समन्स भेजने के बाद अभी गिरफ्तारी हुए, क्या लगता है कि समन पे क्यों नहीं जा रहे थे वो?
मैम वो अपने आप को अपने आप को आई ए एस बोलता है। भाई आपके पास आपके नाम से जब एफ आई आर हो गया है, ई डी ने कर दिया है, तो आप इतने पढ़े लिखे व्यक्ति होते तो आपको एक दो बार पेश होना चाहिए था। आज तक सिसोदिया
तो पेश ना होने का क्या मतलब है? क्या उन वो वेट कर रहे थे कि चुनाव की तारीख आ जाए तब वो जाएंगे?
अरे कोई अरे
बस यही कि सिंपैथी मिले चुनाव में, लेकिन वो होने वाला है नहीं।
अरे मैडम, किस बेस पे वो पेश होता?
सिंपैथी
किस बेस पे होता
किस बेस पे?
ई डी को लेकर, ई डी
आपने कुछ तो दिखाते सबूत कि आपने यहाँ घोटाला किया है इसलिए बुला रहे हैं।
तो बिना बिना यार पागल नहीं है, बिना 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 दे, बिना बिना दिखाए ई डी नौ बार समझ दिए हैं, बिना बिना दिखाए नौ बार समझ समझ दिए उसको।
ऐसे ही ऐसे आप आपको घर में भी भेज देगा कल हो करके। मेरी बात सुनिए, आज वो दो तीन बार जो जीत के आज जनता यहाँ दिल्ली के जनता जो तीन बार जो उनको चुना है, दिल्ली के जनता बेवकूफ़ नहीं है, समझ गए?
तो बस
हाँ, और ये देखना इनका परिणाम बहुत जल्दी निकल जाएगा।
बस बस
सुप्रीम
क्या परिणाम निकला?
चार जून को परिणाम आएगा। ये चार जून क्या दो हज़ार छब्बीस तक इनकी जमानत नहीं होगी।
अच्छा
बस
वो तो पता है जमानत नहीं होगी। तीन नेता इनका और भी गया हुआ है, उनकी भी जमानत नहीं हुई, उनका जमानत हो गई तो समझिए हार गया इन्होंने bjp यहाँ का।
भाई पता है इनको, बस
अच्छा
हाँ, दो हज़ार चौबीस का चुनाव ये तो तय है, हमें पता है। अगर इनकी बेल हो गई तो ये दो हज़ार चौबीस को दिल्ली में सात सीटें जो है वो केजरीवाल के झोली में आएगा।
जी, और बेल नहीं होगी।
बेल नहीं होगा तो वो फिर ले जाएगी वो, क्या नाम है।
अभी क्या लगता है कि दिल्ली में arvind kejriwal के गिरफ्तार होने के बाद कौन सत्ता संभालेगा? क्या उनके पास क्या प्लान होगा?
सत्ता कौन संभालेगा मैडम, इनके पास कोई तो नॉमिनी होगा।
हम्म
किसी पर इतनी बड़ी पार्टी है, सत्ता संभालने के लिए तो बहुत कुछ होगा। हमारे हरियाणा के अंदर जिस तरह ओम प्रकाश चौटाला जी जेल में चले गए थे तो उनकी पार्टी को भी संभाला है किसी ने, पीछे हैं संभालने वाले, उनका परिवार है।
हम्म दूसरा चेहरा आप कौन देखते हैं aam admi party में जो arvind kejriwal के ना रहते हुए वो aam admi party का चेहरा बन सकता है?
aam admi party का चेहरा तो जी आम आदमी ही है।
सभी मतलब जैसा भाई ने बोला कि सभी आ, ये arvind kejriwal हैं, बहुत से चेहरे हैं जो पार्टी मतलब बैठ के अपना डिसाइड करेगी कि कौन इसको चलाएगा।
लेकिन लगातार इतने समन्स भेजने के बाद अब जो है गिरफ्तारी हुई है, क्या आपको नहीं लगता कि arvind kejriwal चुनाव की तारीखों का इंतजार कर रहे थे ताकि चुनाव और जितनी नज़दीक आए और उनकी गिरफ्तारी हो तो उसका उनका बेनिफिट मिले?
arvind kejriwal नहीं इंतज़ार कर रहे थे जी, इंतज़ार कर रहे थे मोदी साहब।
अच्छा,
ई डी का मतलब डर दिखाया जाता है, पार्टी के अंदर नेता को डाल लिया जाता है, उसके बाद वो मतलब बिल्कुल साफ सुथरा हो जाता है। वॉशिंग मशीन है bjp पार्टी। भ्रष्टाचारी आदमी को अपन ई डी दिखाते हैं भी आजा, उसके बाद उसको पार्टी ज्वाइन करवा ली जाती है, फिर वो साफ सुथरा हो जाता है।
भ्रष्टाचार की बात करें, जिस भ्रष्टाचार को लेकर arvind kejriwal रामलीला मैदान में लगातार विरोध करते आए हैं कांग्रेस पार्टी के भ्रष्टाचार को लेकर, अभी कांग्रेस पार्टी के साथ ही गठबंधन कर रहे हैं।
भ्रष्टाचार तो जी देखो सभी पार्टियां करती हैं, सभी नेता करते हैं। मैं ये मानता हूँ कोई नेता ऐसा पैदा ही नहीं हुआ होगा जो भ्रष्टाचार ना करे। bjp अन्ना हजारे जी को लेके आई थी कांग्रेस के राज में, आज अन्ना हजारे जी कहाँ हैं, लोकपाल बिल कहाँ है? सब अब इनके ही पाले हुए गुर्गे हैं जी। रा बाबा रामदेव आया था, एक आंख बंद हो वो करया करे वो, और अभी दिखता नहीं, बोले वो काला धन लावांगे, कहाँ गया काला धन, कुछ बोलते ही नहीं। तो जिसकी लाठी उसकी भैंस।
अब क्या लगता है, अब गिरफ्तारी हो चुकी है तो क्या देखते हैं अब आगे arvind kejriwal को लेकर?
arvind kejriwal को तो देखकर क्या लगता है जी, अभी तो पब्लिक ही डिसाइड करेगी। लोकसभा चुनाव है, इसका फ़ायदा उठाने के लिए ये सब किया गया है, तो पब्लिक
फायदा किसको मिलेगा? फायदा किसको मिलेगा? भारतीय जनता पार्टी को या
फ़ायदा जी bjp को तो नहीं मिलेगा मेरे ख्याल से।
इस गिरफ्तारी से नहीं मिलेगा?
जिस तरह से ये तानाशाही सौदा कर रहे हैं तो आम आदमी बेवकूफ़ नहीं है, सब समझते हैं लोग भी ये क्यों किया जा रहा है। ये थोड़ा टाइम लोकसभा इलेक्शन के बाद भी हो सकता था, गिरफ्तारी वगैरह एकदम सिर के ऊपर इन्होंने किया है, तो मेरे हिसाब से ये गलत है।
कोई कहता है गलत है, सही हुआ है। दो साल दस महीने लगे इसको करने में। जो भी है, bjp की सरकार इसका फैसला नहीं कर पाई कि केजरीवाल को गिरफ्तार करें तो कैसे करें। दो साल तो वो यही सोचते रहे कि भाई केस क्या बनाए, क्योंकि उनके पास विभाग नहीं है, उनके पास कोई मिनिस्ट्री नहीं है। मनीष सिसोदिया को पकड़ लिया, फलाने को पकड़ लिया, उसको पकड़ लिया, वो पकड़ते रहे सबको। लेकिन वो जो उनके जो एक्सपर्ट थे उन्होंने राय दी उनको। मैं bjp सरकार के ऊपर ये लगा रहा हूँ इल्ज़ाम, बिल्कुल दो साल दस महीने उन्होंने उसके ऊपर लगा दिए और दस महीने गिरफ्तार कर, नौ बार सम्मन दिए ई डी ने, लेकिन कोई कुछ सरकार कुछ नहीं कर पाई। कहते हर हर मोदी जय जय मोदी करते रहो, कोई बात नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता, गरीबी नहीं है, वो नहीं है। तो केजरीवाल तो गरीबों के मनीषा मसीहा है, जो उन्होंने इस सर इस Delhi के लिए किया। मेरी सत्तर साल बहत्तर साल उम्र है, लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ पचास साल से मैं Delhi में ही हूँ और जो केजरीवाल ने किया, आज से पहले किसी ने किया। क्या इल्जाम लगाया? शराब। ये bjp वाले सबसे पहले पेटियां भर भर लेके जाते थे अपने घर में, गाड़ियों में आते थे, पेटियां भरी और लेके चले गए। आज वो कहते हैं ये कर दिया, हज़ारों करोड़ का घोटाला। ये भाई गिरफ्तार तो होना था, वो तो पता था, केजरीवाल को भी पता था, सबको पता था, लेकिन इतना टाइम क्योंकि केस नहीं बनता। ईडी सुप्रीम कोर्ट में केस किया है, अभी सुनवाई चंद्रचूड़ जो चीफ जस्टिस है सी जे आई वो करेंगे इसकी, या हो रही होगी,
राहत तो नहीं मिली अरविंद,
तो राहत नहीं मिलेगी मैडम। इतनी प्लानिंग दो साल दस महीने कहाँ से मिलेगी?
फंसाया जा रहा है,
बिल्कुल, कब से केस ही नहीं बन रहा था उनके पास, सबूत ही नहीं। अब कल हाई कोर्ट में जो फाइनल हुआ, मनु सिंघवी ने जो जो कहा, तो उन्होंने यही तो सबूत, वो चीफ जस्टिस चैम्बर में ले गए उनको, चैम्बर में जाके उनको कहा कि बताओ भाई सबूत क्या है ईडी वालों को। ईडी ने सबूत दिखाए कि ये है जी, ये है, तो वो क्या करते वो तो फिर
मतलब टोटल फंसाया जा रहा है।
हंड्रेड परसेंट क्या टू हंड्रेड, ये जो भी है, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं सकता। अब हमारा संविधान बिल्कुल खतरे में है, हमारी संसद खतरे में है, हमारी जनता गणतंत्र जो भी कहते हैं सब खतरे में है। अभी डेढ़ महीना बचा है, अब जनता चाहेगी, जनता के लिए ये आवाज़ है कि भैया जागो, कब तक सोते रहोगे।
रितेश राणा फ्रॉम चंडीगढ़।
गिरफ्तारी हो चुकी है arvind kejriwal की नौ समन के बाद,
देखो, मैं बेसिकली मैं चंडीगढ़ हूँ, मैं इस राजनीति में, दिल्ली की राजनीति में तो बिल्कुल भी नहीं हूँ, बट मुझे इतना पता है ये देश सब्सिडी से नहीं चलता।
फिर भी क्या समझते हैं?
कितना बांटोगे? हमारे टैक्स हैं, सबको बांट रहे हैं, कुछ और इसका तरीका होना चाहिए। ये तो सारे जो भी नेता आ रहे हैं, जो ऊपर अपने आप को ऊपर उठाना चाह रहे हैं, बेसिकली वो क्या कर रहे हैं, गरीबों को तोड़ मरोड़ को अपने अपने पास लेके आ रहे हैं। दो हज़ार का राशन दे दिया, तीन हज़ार का राशन दे दिया, इससे थोड़ी देश चलता है। अरे सब्सिडियाँ बंद करो आप। एक ही बंदा है हमारे देश में, एक ही अच्छा लीडर है, वो मोदी। मोदी की जय जयकार है और कुछ नहीं है। इस देश को दस साल, बीस साल, पचास साल अपने बच्चों का भविष्य आपको उज्जवल करना है तो मोदी ही एक ऐसा कैंडिडेट है जो बेस्ट है।
बांटने का काम आ,
बाकी केजरीवाल का मुझे इतना आइडिया इस करके नहीं है कि दिल्ली दिल्ली के बारे में इतना नहीं जानता।
लगातार नहीं, केजरीवाल हमेशा फ्री की स्कीम लाते हैं, लेकिन अब अगर देखा जाए तो प्रधानमंत्री मोदी भी जगह जगह चीज़ों को फ्री करने की कोशिश कर रहे हैं।
हाँ देखो, ऐसा कुछ भी नहीं है तो गलत है, आप गलत बोल रहे हैं मुझे लगता है ऐसे, क्योंकि शराब के मामले अगर उन्होंने कुछ किया होगा तो डेफिनेटली, अगर नहीं किया तो वापस आ जाएंगे, अगर किया है तो कुछ ना कुछ पक्का निकलेगा।
नहीं नहीं
तो ऐसा कुछ भी नहीं है। बाकी दिल्ली की जनता ज़्यादा बेस्ट जानती है, तो मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी तो ये है नहीं है, तो इस करके मैं ज़्यादा इस पर ज़्यादा आंसर दे नहीं पाऊँगा।
आ, सर क्या कहेंगे, गिरफ्तारी हो चुकी है लगातार नौ समन के बाद गिरफ्तारी, अभी गिरफ्तारी, किस तरह से देखते हैं इसको?
गिरफ गिरफ्तारी तो सोची समझी जब तक कोई उसके ऊपर काम नहीं किया है तब तक तो गिरफ्तार किया नहीं गया होगा।
हाँ हाँ
लेकिन जहाँ तक केजरीवाल की सवाल है, वो चीफ मिनिस्टर लगातार रहे और Delhi के अंदर जैसा कि मैंने सुना है बच्चों का स्कूल बहुत ही बेहतर किया उन्होंने, काम किया है।
हम्म
चिकित्सा के ऊपर हॉस्पिटल में बहुत अच्छा काम किया है, लोगों की परेशानियों को ख़त्म किया है उसने। और जहाँ तक सवाल रही, कल जब अरेस्ट हुआ तो मैंने सुना तो आश्चर्य लगा, थोड़ा आश्चर्यचकित हुआ कि भाई
हम्म लेकिन ये तो सबको पता था कि गिरफ्तार तो होंगे, आज नहीं तो कल वो तो गिरफ्तार। वो arvind kejriwal खुद कह रहे थे कि मुझे इन लोग गिरफ्तार करेंगे ही करेंगे।
नहीं, ये तो पता है कि ये सबसे पहली बात यह है कि यदि कोई मनुष्य ये बोल रहा है कि हमको कोई गिरफ्तार करेगा, That means कि ये प्लानिंग है, उसके आगे मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ।
अच्छा। हम्म
लेकिन हाँ, अच्छा काम उन्होंने किया है, जनता के लिए अच्छा काम किया है, जो कि आम पब्लिक समझता है।
तो नहीं, उनको अरेस्ट क्यों किया?
हम तो बाहर से हैं, लेकिन यहाँ आकर के मैंने हॉस्पिटल का विजिट किया था, मैंने अपना खुद चेकअप कराया था, बहुत आराम से कराया था। मैंने कुछ स्कूल का विजिट किया था, क्योंकि मैं उस प्रोफेशन से हूँ जहाँ की बच्चों को तालीम दी जाती है और उनको शिक्षित करने के बाद उसको रोजगार भी दी जाती है।
हम्म
मैं वहाँ से रिटायर किया हूँ एज ए डायरेक्टर, तो इसलिए मैं समझता हूँ कि
ये शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में केजरीवाल ने अच्छा काम,
बहुत अच्छा बहुत अच्छा काम किया है। और आने वाले दिनों में
और ये गिरफ्तारी प्लानिंग है।
ये गिरफ्तारी सोची समझी और कहीं ना कहीं उस पर वर्क किया हुआ है, तभी गिरफ्तारी हुई होगी। That's all.
क्या लगता है आपको अब Delhi की सत्ता किसके हाथ में जाएगी? गिरफ्तारी गिरफ्तारी हो जाएगी, किसको चेहरा किसको देख रहे हैं कि अब aam admi party में वो कौन सा चेहरा होगा?
देखो, aam admi party तो अगर केजरीवाल चाहेंगे तो अपने वाइफ को बनाएंगे, नहीं तो आतिशी जो आजकल ज़्यादा आगे, हाँ एजुकेशन मिनिस्टर है, शायद उनको पावर दिया जाए या सौरभ भारत भारद्वाज को पावर दिया जाए।
हाँ, एजुकेशन मिनिस्टर समा, क्योंकि तमाम हम देखें संजय सिंह, मनीष सिसोदिया भी।
लेकिन लेकिन हाँ लेकिन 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 मैं एक बात आपसे पूछना चाहूँगा आपके माध्यम से कि केजरीवाल को आखिर अरेस्ट क्यों किया गया? अगर आप सही थे, नो सम्मन आपके पास आया था, तो आप पहले सम्मन पे जाते और जवाब दे के आते कि आप चोर नहीं हो, आप ईमानदार हो, आप ईमानदार चोर हो, चतुर चालाक चोर हो आप।
हाँ
और ये भाई साहब बोल रहे थे कि Delhi के स्कूलों में, Delhi के स्कूल के बिल्डिंग का पेंटिंग करने से शिक्षा नहीं बढ़ता। ये ये किया हुआ शीला दीक्षित का है, जो ये लेके नहीं आए, शीला दीक्षित ने किया था। ये किसी को नॉलेज ही नहीं है। आप अमी आ, आ, आ? अरे मेरे भाई, मोदी आने मोदी आने के बाद बाथरूम बना है।
कांग्रेस के टाइम में बाथरूम ने, अरे कांग्रेस के टाइम में मैंने देखा इक्यानवे भाई साहब बिहार से इक्यानवे में आया Delhi में, बाथरूम भी सफाई नहीं होता था।
मोदी आने के मोदी आने के बाद मोदी मोदी आने के बाद बाथरूम बना है। अबे मेरे भाई, मैं भी बिहार, सुनो सुनो, ये केजरीवाल ने साफ किए, केजरीवाल ने बनाए, केजरीवाल ने बनाए, केजरीवाल ने बनाए ये।
हाँ, कांग्रेस के सरकार में मैंने देखा है। हाँ, अब भी जाके देखो। हाँ हाँ, झूठ मत बोलो। अरे आज गिरफ्तार हो गया तो झूठ मत बोलो।
हाँ छोड़, हम काहे को झूठ बोलेंगे, वो तो है ही चोर, तभी तो अरेस्ट हुआ है।
हाँ, और हाँ, अरे कितने केजरीवाल के गिरफ्तार करोगे? दो करोड़ जनता, तीन बार दो करोड़ जनता चुन के लाया है, कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे।
जो जो करेगा, जो जो करेगा, जो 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 चोरी करेगा वो जाएगा अंदर।
अरे कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे।
अरे सब जाएंगे।
इनके अकॉर्डिंग क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं देखो, ये जो बाथरूम आपको आपको जो दिखाई दे रहा है ना, ये मोदी की देन है। मोदी ने बोला स्वच्छ स्वच्छता अभियान चलाओ, स्वच्छ भारत अभियान चलाओ, हर घर में टॉयलेट दो, हर घर में नल दो, हर घर में जल दो, हर रोड के किनारे आप टॉयलेट बनाओ, जिससे पब्लिक को सुविधा हो। केजरीवाल ने क्या कर दिया? आप केजरीवाल से पूछो कि कितने रोड बना दी।
भाई साहब, आपको शौचालय मिला, मोदी जी ने आपको दिया?
एकदम दिया।
अच्छा, तो आप इतने भले और इतने अच्छे इंसान थे कि मोदी जी का इंतजार कर रहे थे, मोदी जी आएंगे तो आपको शौचालय देंगे।
अरे भैया हम तो पहले, अरे सुनो सुनो, मोदी मोदी जी ने गरीबों को दिया।
जो आदमी एक शौचालय नहीं बनवा सकता, मोदी सरकार के ऊपर बैठा होगा, वो क्या बोलने लायक बनेगा भाई साहब?
अरे भाई मेरे, हम तो पहले से राजा हैं, हम पहले से राजा हैं, हमने हम तो पहले से राजा हैं।
काहे के राजा एक शौचालय नहीं बनवा सके?
अबे चचा आके मेरे घर पे तो देख भाई, मेरे ऑफिस में आके तो देख, मेरे घर पे देख, छोड़।
मोदी जी ने शौचालय दिया, जब आपने शौचालय बनवाया। अरे ऑफिस की बात कर रहे हैं, एक शौचालय नहीं बना, मोदी जी ने बनवाया तो शौचालय बना।
अबे तुझे क्या पता भाई, तुझे क्या पता, तुझे क्या पता क्या बनाया।
क्या यार बात कर रहे हो? अरे केजरीवाल के बराबर नहीं हो सकते।
अबे भाई केजरीवाल चोर है, चोर है, मैं बोल रहा हूँ चोर है,
नब्बे परसेंट Delhi की जनता केजरीवाल है, कि नब्बे परसेंट Delhi की जनता केजरीवाल
अरे आप रह,
मैं चोर है,
है।
अरे रहने वाले कहाँ के हो भाई साहब?
मैं बोलता हूँ। फिर बिहार का हूँ
कहाँ? अच्छा, Delhi के रहने वाले से तो पूछो। चोर, अरे चोर है तो क्यों जीता रहा है?
मैं भी, Delhi में। अबे भाई अब यहाँ पे लॉलीपॉप के लॉलीपॉप देता है वो फ्री में, ये ले लो जी, किसको बिजली फ्री मिल गई?
तीन बार क्यों जीत गया? अरे रोक लिया क्यों ना लॉलीपॉप? अबे किराया नहीं होता था बस में जाने के लिए है, क्यों जीता दिया तीन बार?
लॉलीपॉप भाई इसको मिला होगा, इसको मिला होगा
कब से रह रहे
तो तीन बार क्यों जीत गया
lollipop lollipop
कब से रह रहे हैं?
है?
lollipop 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 lollipop, हाँ लॉलीपॉप है, लॉलीपॉप है पूरा केजरीवाल।
Delhi की जनता के पागल समझ रहे हो? जिता दिया। पढ़ा लिखा व्यक्ति है Kejriwal, आप जैसे नहीं है। हाँ, लॉलीपॉप नहीं है, पर बिहार में ही चलाना सरकार, यहाँ चलाने के लिए राजधानी है, दम होना चाहिए यहाँ, दम होना चाहिए यहाँ चलाने के लिए।
अबे भाई हम यहीं चलाते से, यहीं चलाते, राजधानी में रहते हैं, राजधानी में चलाते हैं, कहाँ यहीं तो चला तो रहे हैं ये।
और गिरफ्तारी से कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
अभी बाहर तो आ जा।
पचास केजरीवाल हो जाएगा, पचास केजरीवाल पैदा हो जाएगा।
अब तुम भी केजरीवाल ही हो, दिख तो रहा है, तुम भी केजरीवाल हो, दिख रहा है तुम भी केजरीवाल हो।
हाँ, देख लेना, देख लेना तुम, देख लेना। हाँ मैं हूँ है।
हाँ मैं बोल तो रहा हूँ कि तुम केजरीवाल हो।
अरे दिल में केजरीवाल है, गिरफ्तार करके क्या करोगे?
नाम बताइए अंकल अपना।
संजय चौधरी।
कहाँ के रहने वाले?
मैं मध्य प्रदेश खजुराहो से हूँ।
अच्छा, अभी कहाँ यहाँ पे विजिट करने आए हो?
नहीं, मैं एम्स में दिखाने के लिए आया था।
ओके, आपका जो भी दिखाने आता है ट्रीटमेंट सही से हो रहा है?
जी। हाँ, जितना मतलब टेस्ट के लिए सैंपल देने थे वो हो गए हैं।
ओके, आ, Delhi की पॉलिटिक्स की बात कर ले तो arvind kejriwal को कल ई डी ने गिरफ्तार कर लिया है, इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी। नहीं, एक एक सिटिंग मुख्यमंत्री को इस तरीके से गिरफ्तार करना मुझे तो नहीं अच्छा लगा।
हम्म, अच्छा नहीं लगा। क्या लगता है जिस तरह से लगातार केजरीवाल कहते आए हैं कि ये प्रधानमंत्री मोदी की साजिश है, भाजपा साजिश कर रही है उनके खिलाफ?
जी। हाँ, तो उसमें सच्चाई लगती है मुझे कुछ।
सच्चाई लगती है।
जी।
अच्छा, आने वाले टाइम में अगर हम Delhi की बात करें तो आप आ, किसको देखते हैं कि अभी अब केजरीवाल तो गिरफ्तार हो गए हैं, सत्ता कौन संभालेगा?
अब ये तो नहीं कह सकते कौन संभालेगा, ये तो मतलब पार्टी निर्णय करेगी, आप पार्टी के किसको किसको सत्ता में मतलब बिठालना है।
हम्म, ठीक। अरे बताइए ना, कहाँ के रहने वाले हैं? अच्छा, बा छत्तीसगढ़ से हैं। अच्छा, तो वहाँ की वहाँ की स्थिति ही बता दीजिए कि छत्तीसगढ़ में अभी सत्ता परिवर्तित हुई है,
वहाँ तो पूरा मोदी मोदी है, लेकिन जो फ्री में दे रहा है वो गलत है।
फ्री में क्या दे,
बारह हजार रुपये साल का महिलाओं को दे रहे हैं, वो गलत कर रहे हैं, क्योंकि आगे चुनाव है इसलिए दे रहे हैं, नहीं देना चाहिए। बाकी हम मोदी के फेवर में हैं, लेकिन नहीं देना चाहिए। फ्री में जो भी दे रहे हैं सब आम जनता से ले रहे हैं और गरीबों को दे रहे हैं बस, बाकी ऐसा नहीं करना चाहिए।
फ्री वाली ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए,
फ्री वाली चीज़ें बंद होनी चाहिए हर चीज़, जैसे वहाँ चावल फ्री, राशन फ्री, जो जो देखोगे सब फ्री मिल रहा है, तो ये गलत है।
कहीं ना कहीं ये चीज़ बहुत गलत है और इसके लिए नहीं।
हाँ गलत है, फ्री नहीं देना चाहिए बस।
तो मतलब ये चीज़ अभी फ्री है चुनाव की वजह से, आपको लगता है कि चुनाव है इसी वजह से?
चुनाव के बाद अभी जो चुनाव हुआ है उसके बाद ये जो बारह हज़ार रुपये महिलाओं को दे रहे हैं, कहाँ से देंगे इतनी महिलाओं को बताइए आप? साल का देंगे तो सब आम जनता से ही तो लेके दे रहे हैं, ये नहीं देना चाहिए। हाँ बाकी ठीक है, मोदी के फेवर में हम, बाकी नहीं देना चाहिए।
और छत्तीसगढ़ में अगर हम विकास की बात कर ले, चीज़ों की बात कर ले, तो वो कैसा है?
विकास अब हो रहा है, अच्छे से हो रहा है। हाँ
पहले जिस तरह से अगर हम देखें वहाँ भूपेश बघेल थे।
वहाँ तो देखिए कांग्रेस की सरकार थी, सबने लूटा है, अपना घर भरा है सबने, चाहे जो भी विधायक आता हो, चाहे भाजपा का हो चाहे कांग्रेस का हो, सब अपने घर बन भरने में लगे हैं।
अच्छा,
आम जनता को सुकून नहीं है वहाँ पर।
आम जनता आपको लगता है
हाँ बाकी फ्री का मिल रहा है गरीबों को, वो बहुत अच्छा लग रहा है, जो फ्री का देगा उसको वोट दे रहे हैं बस। हाँ
मतलब अभी भी ये वही चीज़ हो रही है कि जो हमें देगा हम उसको वोट करेंगे, ये वाली फिलॉसफी अभी भी चल रही
हाँ बस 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 बस। हाँ बाकी मोदी लहर है वहाँ, छत्तीसगढ़ से फिर मोदी आएगा।
है। अपना सबसे पहले नाम बताइए।
मेरा नाम नितिन है।
जी नितिन।
नितिन,
नितिन जी बताइए, arvind kejriwal की गिरफ्तारी हो चुकी है, कल शाम को उनकी गिरफ्तारी ई डी ने कर दी है, आप इसको किस तरह से देखते हैं?
आपको क्या लगता है ये सही है?
आप बताइए, आपको क्या लगता है? हम जनता लोकतंत्र में नहीं।
लोकतंत्र में तो नहीं सही है, लोकतंत्र में तो बिल्कुल नहीं सही है।
अच्छा,
उनसे गलती सिर्फ इतनी हो गई कि उन्होंने ई डी के सम्मन का जवाब नहीं दिया। लेकिन एक एक मेरी मेरी बात पूरी अभी नहीं हुई, लेकिन एक मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करके जेल भेज देना ये बहुत अच्छी बात नहीं है।
तो एक पद पे रहते हुए जी जी
एक देश, एक प्रदेश के मुखिया को आपने भेज दिया, मतलब इस तरीके की तानाशाही चल रही है कि आप कुछ भी कर सकते हैं। रातों रात आपके यहाँ अदालतें चल जाती हैं, रातों रात आपके यहाँ सब कुछ सारी चीज़ें हो जाती हैं। ई डी के नोटिस को, ठीक है, वो नोटिस की उन्होंने किया, उनको जवाब नहीं किया, लेकिन इस तरीके से जेल भेजना ठीक नहीं है।
लगातार अगर हम देखें कि नौ समन उनके पास आए और इस समय गिरफ्तारी, क्या आपको लगता है कि मुख्यमंत्री खुद चाहते थे कि इस समय उनकी गिरफ्तारी हो? चुनाव चुनाव की जो तारीख है वो पास आ गई है, क्या वो इससे उनको बेनिफिट मिल रहा हो, ऐसा वो सोच रहे हो?
ये कैसा सवाल आप कर रहे हैं? एक मुख्यमंत्री क्यों चाहेगा कि वो जेल में रहे? उसके दो आदमी पहले से ही जेल में हैं और भी तमाम लोगों को जेल जाने की बात चल रही है। कोई मुख्यमंत्री तो हमेशा से कहते रहे कि मुझे कभी भी जेल भेजा जा सकता है, और आखिरकार वही हुआ। होली से पहले उनको जेल भेज दिया गया। अब क्या वो लोकसभा चुनाव भी नहीं?
कहीं ना कहीं उनको ये पहले से ही पता था, हो सकता है इसी वजह से वो समन का जवाब ना दे रहे हो।
नहीं, ऐसा नहीं है। वो अपना उनका स्टैंड था, ये उनका अपना स्टैंड है, लेकिन ऐसा कोई नहीं चाहेगा कि वो जेल में चले जाएं।
ऐसा नहीं है।
ठीक है, aam admi party की तरफ से अब अगर हम Delhi की सत्ता की बात कर ले तो ये कमान किसके आ, किसके हाथ में, चेहरा किसका?
अब देखिए, वो तो aam admi party के हाला कमान लोग सोचेंगे। अभी तो फिलहाल उनके पास सिर्फ अभी ये पहला प्रश्नवाचक चिन्ह ये है कि सी एम को कैसे बचाया जाए, गद्दी कैसे सलामत रहे। फिलहाल तो वो बात का विषय है, लेकिन अभी जिस प्रकार से गिरफ्तारी हुई है ये तो मंथन का विषय है कि फिलहाल कुर्सी कैसे बचाई जाए।
अच्छा, जिस रामलीला मैदान की बात कर ले जहां से आ, मुख्यमंत्री arvind kejriwal भ्रष्टाचार को लेकर वहां पे उन्होंने विरोध प्रदर्शन किया, खुद कांग्रेस को लेकर, कांग्रेस की उस समय सरकार थी और अभी उसी कांग्रेस के साथ वो गठबंधन कर रहे हैं, इसको आप किस तरह से देखते हैं?
सवाल ये नहीं उठता कि रामलीला मैदान से जिस व्यक्ति ने अपने राजनीति का सफ़र शुरू किया था इतना अनशन रह करके, सवाल ये है कि आज जिस तरीके से तानाशाह सरकारें हो चुकी हैं, जिस तरीके से लोग विपक्ष विपक्ष तो कमज़ोरी है, विपक्ष तो कमज़ोरी, इसीलिए मौजूदा सरकार अपनी मनमानी कर रही है। लेकिन सवाल ये उठता है कि जिस तरीके से गिरफ्तारी हुई है उस पर रोक कैसे लगाई जाए, ई डी के जो छापे चल रहे हैं इसको कैसे रोका जाए, ये आने वाले समय में बड़ा घातक साबित होने वाला है।
अपना नाम बताइए।
अनिल,
अनिल, कहाँ के रहने वाले?
गाजियाबाद।
गाजियाबाद। अगर हम Delhi की राजनीति की बात कर ले, ये arvind kejriwal को गिरफ्तार कर लिया गया है, इसको आप किस वे में देखते हैं?
और भ्रष्टाचार के आरोप में किया हुआ है गिरफ्तार, ठीक किया हुआ है।
ठीक किया है। जिस तरह से हम देखें तो भ्रष्टाचार के विरोध में arvind kejriwal उभरे हैं, लगातार भ्रष्टाचार का विरोध करते आए हैं। Delhi के रामलीला मैदान से वो उठे हुए नेता हैं और कांग्रेस का उस समय कांग्रेस की सरकार थी, कांग्रेस का विरोध करते हुए आए हैं और आज खुद भ्रष्टाचार के मामले में वो जेल में है।
हाँ जी, पहले तो खुद ही उसका विरोध कर रहे थे ये।
हाँ
पहले कहते थे कि भी पहले इनको अरेस्ट करो फिर वो करो उसके बाद, लेकिन अब उल्टा ही कर रहे हैं ये वापस।
जी। हम्म हम्म
ये है ना उनका मतलब, ये तो ये हुआ ना कि भाई देखो, अब पहले खुद भ्रष्टाचार के खिलाफ थे ये, अब खुद भ्रष्टाचारी हुए पड़े हैं।
हम्म तो आपको क्या लगता है अब Delhi की आ, सत्ता, उसका चेहरा कौन होगा? Delhi की कुर्सी पर किसको बैठाएं बैठाना चाहेंगे arvind kejriwal? क्या जेल से ही सरकार चलाएंगे?
जेल से कैसे चलाएंगे, जेल से थोड़ी चलाएंगे। अब वो तो उनकी पार्टी वाले डिसाइड करेंगे ना किसको बिठाएंगे।
लेकिन वो तो ऐसा कहते हैं कि मोदी जी ने जानबूझ के ऐसे किया, हमारी तरफ से तो कुछ, वो लगातार, अगर हम aam admi party की बात करें तो वो लगातार इसका विरोध कर रही है, वो एक्सेप्ट अभी तक नहीं किया कि हाँ वो शराब मामले में दोषी है।
शराब मामले में दोषी है वो तो अदालत करेगी ना उसका फैसला जो है।
ठीक है,
हाँ, तो उसमें हम मतलब वो
मोदी को लेके क्या कहेंगे? वो लगातार मोदी के विरोध में कहते हैं कि मोदी ने जानबूझ के ऐसा किया है।
वो तो राजनीति के चक्कर में कहते हैं लोगों कि मोदी ने किया हुआ है, लेकिन
ओवरऑल आपके हिसाब से गिरफ्तारी सही है या नहीं?
सही है।
नाम बताइए अपना, कहाँ से रहने वाले?
रमेश कुमार, Delhi.
Delhi. गिरफ्तार हो चुके हैं arvind kejriwal, इसको आप किस वे में देखते हैं?
देखिए, ये तो लोकतंत्र खतरे में है और सिर्फ अपनी राजनीतिक जिद पूरी करने के लिए मोदी जी ये कर रहे हैं।
राजनीतिक जिद, जिस भ्रष्टाचार की बात करते हुए arvind kejriwal एक नेता के रूप में उभरे और फिर जो है मुख्यमंत्री का पद संभाला।
लोकतंत्र से इसका कोई लेना देना नहीं है। सिर्फ देखिए, बिना सबूत के आप किसी को भी गिरफ्तार कर लेंगे, ये कोई कानून नहीं है, ना ही लोकतंत्र है ये।
जी।
मोदी साहब का, अडानी साहब का ग्यारह लाख करोड़ रुपए डूब गया अमेरिका के अंदर, उनके ऊपर तो ये केस नहीं कर पाए।
हम्म
और जितने भी गुजरात के बिजनेसमैन पैसा लेके भागे उनको तो गिरफ्तार नहीं कर पाए ये लोग। और सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक मकसद पूरा करने के लिए, उन बातों को दबाने के लिए ये सारी बातें की जा रही हैं, ताकि जो पिछले इनके रिकॉर्ड ख़राब रहे हैं उन चीज़ों को दबाया जाए।
हम्म ठीक है।
जी
अभी अगर हम बात करें गिरफ्तारी हो चुकी है चूँकि, तो अरविंद aam admi party की तरफ से अगला चेहरा कौन होगा जो aam admi party की सत्ता की कमान को संभालेगा?
देखिए, ये तो पार्टी तय करेगी कौन कमान संभालेगा, और कोर्ट के फैसले के बाद ही, जब तक arvind kejriwal जी इस्तीफा नहीं देंगे वो तो कोर्ट का फैसला तय करेगा, बाकी पार्टी तय करेगी कौन होना चाहिए।
हम्म हम्म
बिना सबूत के आप किसी को गिरफ्तार नहीं कर सकते और ना ही उनको जेलों में बंद कर सकते।
ठीक है।
ये जैसे अंग्रेज किया करते थे वैसे ही कर रहे हैं ये लोग। तो उन्नीस सौ पैंतीस का कानून बना के उठा के डाल दिया इन्होंने, एल जी को प्रधान बना दिया दिल्ली का, जबकि दिल्ली की जनता ने एल जी को नहीं चुना, उन्होंने आम पार्टी को चुना, मुख्यमंत्री को चुना है।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म
तो ये तो कोई कानून नहीं हुआ, ये सिर्फ राजनीतिक मकसद और राजनीतिक जिद पूरी कर रहे हैं ये लोग अपनी।
हम्म तो आप कहना चाहते हैं कि अंग्रेजों और भारतीय जनता पार्टी में कोई दो
हाँ, सेम वो वही वो उसी प्रोसेस पे चल रहे हैं ये लोग।
हम्म
कहाँ मान रहे हैं लोकतंत्र को?
हम्म
जो गुजराती पैसा लेके भागे हैं बिजनेसमैन, उनको क्यों नहीं पकड़ रही गवर्नमेंट? कहाँ गई ई डी सी बी आई?
हम्म तो अब क्या लगता है दिल्ली की जनता का रुख किस तरफ है?
ये तो आने वाला समय बताएगा, होली के बाद पता लगेगा, होली के बाद पता लगेगा क्या करना है क्या नहीं करना।
Thank you.
इन्होंने टाइम भी ऐसा चुना है ना कि लोग बिजी हैं अपने त्यौहार मनाने में और ये बिजी हैं अपने राजनीतिक मकसद पूरे करने में।
हाँ, क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम सुभाष पूनिया है, मैं राजस्थान से हूँ।
कहाँ के रहने वाले? राजस्थान से।
जी,
दिल्ली आ, की अगर बात कर ले तो दिल्ली आ, के पॉलिटिक्स के बारे में कुछ?
मैं दिल्ली के बारे में पूरी ए बी सी डी जानता हूँ।
ठीक है, तो बताइए, ई डी गिरफ्तार कर चुकी है arvind kejriwal को, और भ्रष्टाचार का जो विरोध करते थे arvind kejriwal, आज भ्रष्टाचार के ही आरोप में गिरफ्तार है, इसको किस तरह से देखते हैं?
मैं इस तरह से देखता हूँ कि जो युवा लड़के राजनीति में आना चाहते हैं ना, उनको उन्होंने प्रश्नवाचक चिन्ह के घेरे में डाल दिया। आज जनता के सामने वो जाएंगे ना, क्योंकि ये ईमानदारी का चोगा ओढ़ के आए थे राजनीति में, और वो आज चोगा सामने आ गए। उनके चार चार मंत्री जेल में हैं, आज खुद चले गए जेल में। अब उनको शायद रिमांड भी दे दिया होगा सात या दस दिन का। अब आप ये समझो, कोई भी नेता बनने की प्रक्रिया में आएगा और वो जन जनसेवा काम करेगा तो वो क्या कहेगा, अरे वो केजरीवाल का भाई है। समझो कितना बड़ा प्रश्नवाचक इस देश की राजनीतिक आने वाले राजनीतिक स्टूडेंटों के लिए कितना बड़ा प्रश्नवाचक केजरीवाल ने आज लगा दिया। और यदि केजरीवाल जी पहले सम्मन के साथ या दूसरे सम्मन के साथ ई डी के सामने पेश हो जाते तो अब तक इतना कोई बखेड़ा नहीं होता। लेकिन चूंकि वो तो एक अपने हिसाब से प्लांटेड, केजरीवाल जी क्या है, केजरीवाल जी को दो हज़ार छह में एक मैग्सेसे पुरस्कार होता है जो राजनेताओं को मिलता है, वो मिला हुआ है। तो ये प्लांटेड नेता है, ये कोई राजनीतिक नहीं है। आज उनके पास जितने फाउंडर मेंबर aam admi party के थे, इनके साथ एक भी नहीं है। आप ये समझो, जिस पार्टी का फाउंडर मेंबर एक भी साथ नहीं है, इसका मतलब उस आदमी में कोई तो कमी होगी। मतलब इतना बड़ा सेल्फिश राजनीति के, मैं चौवालीस साल को चौवालीस साल से राजनीति को थोड़ा बहुत ट्रैक करता हूँ, मैंने इतना घटिया किस्म की राजनीति करते हुए कोई दूसरा राजनीति नहीं देखा। पलटी मारते हैं, पार्टियां बदलते हैं, अपने सिद्धांत भी कुछ छोड़ते हैं, लेकिन ऐसा सिद्धांतहीन नेता मैंने आज तक नहीं देखा मेरे जीवन में।
किस टाइप का सिद्धांत arvind kejriwal ने छोड़ा है?
पहले तो उन्होंने कहा था कि उनके पहले के आप वीडियो उठा के देख लो कि यदि किसी के पास कोर्ट का या ई डी का कोई नोटिस आता है तो उसको तुरंत इस्तीफा दे के पेश होना चाहिए। उन्होंने क्या इस्तीफा दिया? उसके बाद उन्होंने क्या कहा था, भ्रष्टाचार मुक्त है। शीला जी के खिलाफ वो साढ़े तीन सौ पेज की एक फाइल पूरा पुलिंदा साथ रखते थे, जैसे मैं भी आजकल साथ रखने लग गया।
<laughs> किसका ये मीडिया वालों का?
क्यों लगते हैं वो कोई भाई पूछ लेना कि प्रूफ दिखाओ आप बोल रहे हो उसका। तो आप ये समझो, शीला दीक्षित जी के साथ ही उन्होंने सरकार बना ली उनचास दिन की। अरे जिसके खिलाफ आप लड़के आए हो, जिसके खिलाफ आप भ्रष्टाचार के आरोप लगा रहे हो, क्या कितने कांग्रेस नेताओं को उन्होंने गिरफ्तार किया? क्या ऐसा हुआ आज तक? नहीं हुआ ना। उसके बाद आदमी के एक कसम होती है हिंदू धर्म में सबसे बड़ी, अपने बच्चों की। उसने अपने बच्चों की कसम खाई थी कि मैं कुछ भी सुविधाएं नहीं लूँगा और कांग्रेस के साथ कभी हाथ नहीं मिलाऊंगा। आज तक उसी कांग्रेस के साथ बैठे हुए हैं। तो मेरे को एक राजनेता ऐसा बता दो जिन्होंने अपने बच्चों की कसम खा के इस तरीके से पलटी मारी, एक बता दो। आज़ादी के बाद आपकी उम्र छोटी है लेकिन आप पढ़ के नेट पे सब देख सकते हैं।
वो तो सब पढ़ लेंगे, वो तो क्या है, वो थोड़ी ना।
और ये रिकॉर्ड बनाने के लिए आए हैं। आज़ादी के बाद पहला मुख्यमंत्री है जो ऑन सीटिंग पे अरेस्ट हुआ है, वरना आपको नौ बजे गिरफ्तार करें, आप पौने नौ बजे इस्तीफा दे देंगे तो वो पूर्व हो जाएगा। इन्होंने अभी तक इस्तीफा नहीं दिया। क्यों? कि ये राजनीति का लाभ लेना चाहते हैं, सहानुभूति का वोट लेना चाहते हैं पब्लिक को, लेकिन अब पब्लिक इतनी मूर्ख है नहीं मेरा
सहानुभूति लेना चाहते हैं, इस वजह से इस समय उन्होंने नौ समन का जवाब नहीं दिया और गिरफ्तार हो।
जी जी जी, वरना तो इनका भाई I R S है, एक आम आदमी को यदि पुलिस वाला बोल दे कि भाई थाने में आना, वो नहीं जाएगा क्या? कि उसको पता मैं नहीं जाऊँ उसका परिणाम क्या है। वो ये चाहता था कि मेरे को घसीट के ले जाए, लेकिन उनको ये तरीका पता नहीं था कि घसीटने का ये तरीका होगा कि रात के अंधेरे में आपको चुपचाप लेके जाया जाएगा, पब्लिकली नहीं लेके जाएगा। वरना वो तो जैसे उद्घाटन करने जाते हैं ना किसी भी परिसर का, वैसे उद्घाटन करने के हिसाब से जाना चाहते थे ई डी के सामने सौ दो सौ आदमी को लेके कि मैं आया हूँ जी, आप मेरे को गिरफ्तार करो, सहानुभूति नहीं दे।
ओके, तो आपको क्या लगता है ये किसी टाइप का पब्लिसिटी स्टंट था उनकी तरफ से?
Public stunt, totally public stunt.
अच्छा, अब aam admi party की तरफ से आप किसका चेहरा देख रहे हैं Delhi की सत्ता संभालने के लिए?
आम आदमी दो हज़ार उनतीस में खत्म ही हो जाए।
ये सर ये सरकार भंग कर देनी चाहिए, अब राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए। जिनके नेता भ्रष्टाचार में लिप्त और इनके उप, उप, उप मुख्यमंत्री जेल में, मुख्यमंत्री अब ये जेल में जाएंगे। अब जो है ना सरकार को, दिल्ली सरकार को भंग करके और जो लोकसभा के बाद चुनाव तुरंत कराने चाहिए, राष्ट्रपति शासन। अब कोई ये सब बेकार है, बेकार। अब को, कोई मुख्यमंत्री नहीं बनना चाहिए, कोई अब भंग कर देनी चाहिए इस सरकार को।
आपके हिसाब। अच्छा, इस aam admi party की सरकार
आम आदमी पार्टी को, ये दिल्ली की सरकार को भंग कर देना चाहिए। अब
दिल्ली आ, में आप किसकी सरकार, आप किस पार्टी की सरकार, कौन मुख्यमंत्री आपके हिसाब से कहाँ जा रही है जनता?
वो तो जब चुनाव होंगे तब पता लगेगा। नहीं, जनता तो जो है ना अभी ये अभी लोकसभा के चुनाव में पता पता लग जाएगा उसके बाद।
अच्छा,
हाँ, वो आप वो क्या टोटल करते हो ना, या ओपिनियन पोपिनियन जो बोलते हो तुम, हाँ उसमें कर लेना आप।
पोल एग्जिट पोल।
हाँ
अच्छा ठीक है, तो arvind kejriwal को लेकर अभी मतलब सिर्फ राष्ट्रपति शासन लगाना चाहिए,
बिल्कुल हम भंग कर देनी चाहिए दिल्ली सरकार को। अब इनके नेता सारे भ्रष्टाचार, चोर, ईमानदारी का चोला लेके आए थे, इन्होंने ईमानदारी के चोले के अंदर अरबों रुपए घसेड़ लिए उस चोले के अंदर।
काम अच्छा नहीं किया है, लेकिन वो तो कह रहे कोई प्रूफ नहीं मिला, कुछ नहीं मिला।
प्रूफ प्रूफ नहीं मिला तो ये कानून ऐसे ही उठा के ले गया, कानून ऐसे ही उठा के ले गया। प्रूफ होगा तभी तो ले गए कानून उठा के, भैया बगैर प्रूफ के ले जाते हैं।
वो तो कह रहे मोदी ने जानबूझ के ऐसा किया,
नहीं नहीं।
केजरीवाल बेल पे है ना, पहले बेल ली थी इन्होंने। हिंदुस्तान का कानून पता क्या कहता है, जो बेल पे होता है ना वो कानून की नज़र में और जनता की नज़र में जो है ना अपराधी होता है, जो बेल पे होता है। हाँ,
तो मतलब मोदी ये कुछ नहीं करवा रहे, वो उनका जानबूझ के सब किया जा रहा है।
इसमें मोदी का क्या लेना देना जी?
वो तो लगातार विरोध कर रहे हैं ना,
कानून तो अब कानून तो अपने पर, काम कर रहा है अपनी प्रक्रिया से। वो तो अगर मोदी करेंगे तो मोदी के लिए भी करेंगे, मोदी करेंगे मोदी के लिए करेंगे, अमित शाह करेंगे उसके लिए करेंगे। कानून की प्रक्रिया, कानून अलग वो होता है, कानून की प्रक्रिया कर रहे हैं। ये बहुत एक दूसरे पे इल्जाम लगाते हैं, कानून अपना काम ना करे इसका मतलब। हाँ,
आज तो ईडी जो है, आज ईडी पे भी एक क्वेश्चन मार्क लगता है।
मतलब सिर्फ इल्जाम लगा रहे हैं। जी,
अगर क्या कल कॉमन आदमी को ये नौ बार सम्मन के लिए वेट करेंगे अरेस्ट करने के लिए? कल अगर हम घटोला करते हैं तो हमें तो सिंपल एक ऐसा आएगा, बोलेगा चलिए तो चलना पड़ेगा, नहीं तो हम बोलेंगे भाई अब नौ बार तीन महीने ये जितने दिन केजरीवाल लिए ना टाइम, उतने टाइम टेकिंग हम भी नहीं जा सकते। अब तो यही एग्जाम्पल हो जाएगा। अब तो ईडी के लिए भी एक उसकी वैल्यूएशन कम हो,
केजरीवाल ने एग्जाम्पल सेट किया है, नौ समन पर ना जाओ।
अगर नहीं गया तो अब कॉमन आदमी वही देगा ना एग्जाम्पल। हम लोग किसका फॉलोअर करते हैं? कोई सक्सेस आदमी का, कोई पॉलिटिकल आदमी का। अब तो कानूनन राइट है जी भाई नौ सम्मन तक ये हम ये नहीं गए थे तो हम भी नौ सम्मन तक नहीं जा सकते हैं। अब तो एक ईडी पे भी क्वेश्चन मार्क लग रहा है जो आखिर आप why you are waiting for nine summon, क्या आप कॉमन आदमी के लिए करेंगे? हमें तो एक ऐसा ही बोलेगा ये लीजिए चार सीट चलिए जी, तो जाना पड़ेगा। हम बोलेंगे भाई नौ बार लेके आओगे तब हम जाएंगे। अब तो उन पे भी एक क्वेश्चन मार्क है। आप क्यों इतना ढीले थे जब आपके पास सबूत था? सिंपल बात है। एक कॉमन आदमी के लिए भी दूसरा भी बोलेगा जी भाई हमें भी तीन महीना छः महीना नौ बार सम्मन भेजिए तब दसवें बार हम चलेंगे आपके साथ।
हाँ सर, अपना कहाँ से हो आप?
उत्तराखंड।
अरे भैया, अरे इधर आइए, इधर आइए, इधर आइए।
सर क्या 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 कहेंगे?
ये हो रहा है कि अब की bjp
गिर, गिर, एक सेकंड, गिर,
जो अन्ना हजारे को धोखा दे दिया वो क्या करेगा?
चार सौ पार, पर मेन चीज क्या है, पांच साल के अंदर पेट्रोल चार सौ पार ही पहुंच जाएगा।
गिरफ्तार, हाँ,
आप देख लेना, मैं भी यही हूँ, मैं भी हूँ।
अरे छह सौ रुपये हम लेंगे भाई, छह सौ रुपये खरीदेंगे, तुम पाकिस्तान चले जाना।
ये उस स्थिति का आदमी है।
लगातार नौ समन के बाद अब गिरफ्तार हो चुके हैं।
एक मिनट एक मिनट एक, एक मिनट,
एक सेकंड, नौ समन को लेकर गिरफ्तार हो चुके हैं
अरे रुक जा चाचा, बोलने दे, क्या बोल रही पूछ रही है।
हाँ, लगातार नौ समन के बाद गिरफ्तार हो चुकी है, इस पर क्या कहना है?
हाँ देखो, सबसे पहले तो कल हाई कोर्ट ने क्या कहा, सबको जानने की चीज है। हाई कोर्ट ने बोला कि इसको नौ समन देने की जरूरत क्या थी, इसको गिरफ्तार करो। अगर तुम्हें शक लग रहा है इसके ऊपर, गिरफ्तार करो। और ई डी किसने बनाया? मोदी ने बनाया ई डी। ई डी कांग्रेस ने बनाया। ई डी को अधिकार किसने दिया? कांग्रेस ने अधिकार दिया कि अगर तुम्हें कहीं लगता है कुछ गलत हो रहा है तो तुम उसे गिरफ्तार करके ले जा सकते हो।
तो ये थी Delhi की जनता जिसने अपनी बात रखी ई डी के द्वारा गिरफ्तार किए गए arvind kejriwal को लेकर। कुछ arvind kejriwal के समर्थन में बोले तो कुछ का ये कहना था कि भ्रष्टाचार का इतना घड़ा भर चुका था कि arvind kejriwal को गिरफ्तार होना पड़ा। क्यों arvind kejriwal एक समन भेजने पर ही क्यों नहीं उन्होंने इस्तीफा दे दिया? खैर, आपकी इन सभी बातों पर arvind kejriwal की गिरफ्तारी पर क्या राय है वो जरूर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और ये भी बताइएगा कि अब Delhi की सत्ता पर अगला चेहरा किसका होगा? arvind kejriwal के गिरफ्तार हो जाने के बाद aam admi party की तरफ से वो कौन सा चेहरा होगा जो Delhi की सत्ता पर विराजमान होगा? फिलहाल के लिए नमस्कार।